Hello guys, welcome back to Eduplan. This is me Muskan Arora और आज की इस video में हम सीखने वाले हैं HTML यानी कि hypertext markup language. Guys, hypertext markup language क्या होती है ये मैं आपको अपनी previous video में बता चुकी हूँ, पर फिर भी थोड़ा सा हम इसके बारे में पढ़ लेते हैं, ठीक है। हाइपरटेक्स्ट मार्कअप जो लैंग्वेज है इसका यूज किया जाता है web pages को क्रिएट करने के लिए। इंटरनेट पर अगर आपको वेबसाइट बनानी है तो आपको जो web pages है एक स्पेशल लैंग्वेज में लिखने पड़ते हैं, जिसको हम बोलते हैं हाइपरटेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज। इसकी जो कोडिंग होती है notepad ++ में होती है और ये जो HTML के जो कोड्स लिखे जाते हैं वो हमेशा हैश टैग में लिखे जाते हैं। अगर आपको किसी भी web pages की कोडिंग को चेक करना है तो आप, अ, वेब पेज पे जाकर किसी भी वेब पेज की कोडिंग को चेक कर सकते हैं, ठीक है। और लास्ट video में मैंने आपको ये भी बता दिया था कि आपको notepad ++ को डाउनलोड करना है, तो I think आपने notepad ++ को डाउनलोड कर लिया होगा। तो चलिए गाइस हम कोडिंग स्टार्ट करते हैं notepad ++ पर।
तो चलिए गाइस, अब मैंने notepad ++ को ओपन कर लिया। अब आपको क्या करना है, फाइल में जाकर आपको न्यू फाइल ले लेनी है, ठीक है। जब आप न्यू फाइल लेंगे तो एक न्यू फाइल आपके पास आ जाएगी। अब यहाँ पर आपको सबसे पहले लिखना है HTML, ठीक है। और जो भी टैग आप ओपन करेंगे उसको आप साथ ही साथ क्लोज करते जाइए, because sometime क्या होता है हम टैग को बंद करना भूल जाते हैं और अगर हम किसी टैग को बंद नहीं करेंगे तो आपका जो प्रोग्राम है वो वर्क नहीं करेगा। अब HTML के बाद हमें लिखना होता है हेड, तो HTML के बाद मैंने यहाँ पर लिखा हेड और यहाँ पर आप कुछ भी लिख सकते हैं, जैसे मैं लिख लेती हूँ this is my website, ठीक है। आप कुछ भी लिख सकते हैं जो भी आपको लिखना हो। अब उसके बाद आप यहाँ पर हेड को भी बंद कर लीजिए। नेक्स्ट आपको लिखनी है बॉडी। हेड के बाद टैग में बॉडी का यूज होता है, तो बॉडी में भी आप कुछ भी लिख सकते हैं। जैसे मैंने लिख लिया this is the first page, ठीक है। यहाँ पे ये मैंने लिखा। अब यहाँ पर मैं बॉडी का जो ये है, यहाँ पे मैं बॉडी को भी बंद कर देती हूँ टैग को, ठीक है। अब ये जो मेरा HTML था इसको मैं ऊपर कर लेती हूँ, इसको मैंने ऊपर कर लिया। अब आपको क्या करना है, आपको फाइल को सेव करना है। गाइस फाइल को सेव करते हुए आपको बहुत ही ध्यान रखना है कि जब आप फाइल को सेव करेंगे तो सबसे पहले आपको सेव एज करना है, सेव नहीं करना, सेव एज करना है। और यहाँ पर आप अपनी फाइल का नेम डाल दीजिए, जैसे मैंने लिख दिया।
माई डॉक्यूमेंट, कुछ भी आप नेम डाल सकते हैं, ठीक है। तो मैंने डाल दिया माई डॉक्यूमेंट डॉट HTML. देखिए आपको HTML लिखना इम्पॉर्टेंट है, अगर आप HTML नहीं लिखेंगे तो आपकी जो फाइल है वो टेक्स्ट में, जो टेक्स्ट होगा उसमें कन्वर्ट हो जाएगी और फिर वो वर्क नहीं करेगी। तो आपको याद रखना है, आपको अपनी फाइल को एक तो डेस्कटॉप पे सेव करना है और माई डॉक्यूमेंट जैसे कुछ भी आप नेम दे दीजिए, उसके बाद डॉट HTML की एक्सटेंशन लगानी है आपको, फिर आपको इसको सेव कर लेना है, ठीक है। अब मेरी ये जो फाइल थी ये सेव हो गई। अब चलिए इसको रन करके देखती हूँ। तो रन करने के लिए पहले आप इसको मिनिमाइज कर लीजिए और देखिए अभी मैंने जो फाइल बनाई थी ये थी माई डॉक्यूमेंट। अब देखिए इस पे गूगल क्रोम का जो निशान था वो आ गया, ठीक है। अगर आपकी फाइल के ऊपर आपके जो वेब ब्राउजर है उसका अगर टैग आ जाता है, निशान आ जाता है, तो यानी कि आपकी फाइल सही बनी है, ठीक है। अब इसको मैंने राइट क्लिक किया और इसको मैंने ओपन कर लिया। अब देखिए मेरी ये जो फाइल थी ये ओपन हो रही है, देखिए ये ओपन हो गई। This is my website, this is the first page. अब आपको क्या करना है, आपको इसको थोड़ा सा आप इसको छोटा कर दो, शॉर्ट कर लो, और ये जो मैंने फाइल बनाई थी इसको भी मैं थोड़ा सा शॉर्ट कर लेती हूँ। अब इन दोनों को मैं एक साथ एडजस्ट कर लेती हूँ। देखिए इससे क्या होगा, इससे आपको इजी रहेगा, जो भी आप कोडिंग करेंगे यहाँ पे वो आपको दिखाई देगी, ठीक है। अब देखिए अब क्या करना है आपको, अब जैसे मैंने लिखा था दिस इज माई वेबसाइट, इसको आप H1 में डाल लीजिए। अब H1 क्या है, H1 का हम यूज करते हैं हेडिंग डालने के लिए। यहाँ पे मैंने H1 ओपन किया और इस लाइन के बाद ही मैंने H1 को बंद कर दिया, ठीक है। ये मैंने यहाँ पर H1 को बंद कर दिया। फिर उसके बाद आपको फाइल में जाके आप इसको दोबारा से सेव कर लीजिए, ठीक है। ये सेव हो गया। अब मैं इस पेज को जब रिफ्रेश करूंगी तब आप देखना इसमें क्या चेंज होगा। अब मैं यहाँ पर इसको रिफ्रेश किया मैंने तो देखिए ये आ गया दिस इज माई वेबसाइट. ये क्या बन गया, ये मेरा H1 यानी कि मेरा हेडिंग 1 यहाँ पर बन गया। इस तरह से आप 6 हेडिंग अपनी वेबसाइट में डाल सकते हैं, ठीक है। तो अब आपको क्या-क्या याद रखने वाली बातें हैं। सबसे पहले तो जब आप सेव करेंगे तो फाइल में जाकर आपको फर्स्ट टाइम सेव एज करना है और HTML की एक्सटेंशन देनी है। अगर आप HTML की एक्सटेंशन नहीं देंगे तो आपकी जो फाइल है वो टेक्स्ट में सेव होगी। सेकेंड थिंग याद रखने की ये है, जब आपकी फाइल सेव हो जाएगी तो आप उसको डेस्कटॉप पे सेव करिएगा एक बार, उसके बाद आप उसको फोल्डर बना के उसमें डाल लीजिएगा। तो ये देखिए जैसे मेरी ये डेस्कटॉप पे सेव हो गई।
तो राइट क्लिक करके आप ओपन विद कर सकते हैं। मैं तो हमेशा क्रोम का यूज करती हूँ, इसलिए मेरी जो फाइल थी वो क्रोम में ही सेव हुई। तो आप यहाँ पर जब राइट क्लिक करेंगे तो ओपन विथ जो भी जिसमें भी आपको यूज करनी है, गूगल क्रोम में, मोजिला फायरफॉक्स में, जिसमें भी आपको यूज करनी है आप कर सकते हैं। तो आपकी फाइल के ऊपर जो भी आपका वेब ब्राउजर है उसका निशान आ जाएगा, ठीक है। तो तब आपको पता चल जाएगा कि आपकी जो फाइल है वो सही बनी है। उसके बाद आप इसको ओपन कर लीजिए। ओपन करने के बाद दोनों फाइल को आप एक साथ एडजस्ट कर लीजिए, ठीक है। एडजस्ट करने से क्या होगा, जो भी आप कोडिंग करेंगे वो आपको यहाँ पर दिखाई देगी। तो गाइज आज की इस वीडियो में इतना ही। आप इतनी प्रैक्टिस कीजिए। अब नेक्स्ट वीडियो में HTML में हम और कौन-कौन से टैग यूज कर सकते हैं हम लोग वो सीखेंगे। सो गाइस अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज इसे लाइक एंड शेयर करें। Thank you.